नमस्कार दोस्तों, तो ऑल ओवर इंडिया अभी ऑफिशियली 5G चालू हो चुका है। जियो 6G के ऊपर ऑलरेडी काम कर रहा है। मेरे ख्याल से 2-3 साल या फिर 3-4 साल के अंदर ऑफिशियली 6G भी आ जाएगा। और आज के दिन में मेरे ख्याल से अगर आप 10,000 रुपये खर्चा कर रहे तो डेफिनेटली आपको 5G phone ही लेना चाहिए, मतलब 4G लेने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि अभी करेंटली 4G और जो 5G plan दोनों ऑलमोस्ट सेम ही है। तो इसलिए इस वीडियो में आपको बताऊं कि अगर आज के दिन आपका बजट है 10,000 रुपये और अगर आप इस बिग बिलियन डे सेल या फिर Amazon Get India Day sale पे सबसे बढ़िया ऑलराउंड 5G smartphone लेना चाहते तो ऐसे कौन से टॉप 5 चॉइस आप लोगों के लिए होगा, इस वीडियो में मैं इस चीज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बात का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पर नए हैं और ऐसी टेक रिलेटेड वीडियो डेली देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वैसे हाँ, आपसे मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप ये वीडियो पूरा अंत तक देखिए। अंत तक देखने के बाद अगर आपको कोई भी फोन सही लगता है, मतलब पसंद आता है, तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी फोन का Buy Link दिया है, उधर से आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज के दिन में अगर आपका बजट है 10,000 रुपए तो हमारे इस लिस्ट का पहला स्मार्टफोन है LAVA STORM 5G, जो कि अभी करंटली अमेज़न पे अवेलेबल है। कार्ड ऑफर मिला के फोन आपको मिल जाएगा 10,250 रुपए पे। इसमें आपको मिलेगा 6.78 inch full HD plus 120 hertz IPS LCD display, जिसके साथ 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। प्रोसेसर में आपको मिलेगा Dimensity 6080 5G processor. कैमरे में आपको मिलेगा 50 और 8 का रियर कैमरा, जिसके साथ है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी। इस प्राइस पॉइंट में आपको मिलेगा इसका 8 GB RAM, 128 GB memory. RAM का क्वालिटी है LPDDR4X। Memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2, जिसके साथ dedicated SD card slot. Battery में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, साथ में 33 वाट का चार्जर। तो अगर हम इसके कुछ बाकी फीचर के बारे में बात करें तो आपको इसे मिलेगा Android 13 out of the box, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm jack, single speaker और टोटल 8 5G band. और इस स्मार्टफोन को मैंने खुद कुछ महीने पहले रिव्यू किया था। मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि इस स्मार्टफोन में आपको जो जो भी स्पेसिफिकेशन मिलेगा अभी इस प्राइस पॉइंट में दूसरा कोई भी ब्रांड प्रोवाइड नहीं कर रहा है। तो इसीलिए स्मार्टफोन को मैंने नंबर 1 लिस्ट में रखा है। और इसे नंबर 1 रखने का बहुत सारा रीजन है। इसका रीजन नंबर 1 जो कि इसका डिस्प्ले, अभी देखिए इस लेवल का मतलब सबसे बिगेस्ट साइज का डिस्प्ले, उसके साथ 120 हर्ट्ज, ये दोनों का कॉम्बिनेशन अभी करेंटली 10,000 के आसपास दूसरा कोई भी ब्रांड प्रोवाइड नहीं कर रहा। इसका रीजन नंबर 2 जो कि इसका एक्चुअल कैमरा क्वालिटी, अभी देखिए 50 और 2 का सेटअप बहुत सारे ब्रांड आपको प्रोवाइड करेगा, लेकिन जैसे मैंने कहा मैंने इस फोन को खुद टेस्ट किया है, इसका कैमरा का जो एक्चुअल क्वालिटी मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगा। वैसे अगर आपको देखना है तो आप gadget channel पे थोड़ा सा सर्च करके देख सकते हैं। तो इसलिए कैमरे के मामले में मैं इसे नंबर 1 इस प्राइस पॉइंट में रेटिंग देना चाहूंगा। इसके अलावा इसका जो रैम और स्टोरेज का कॉम्बिनेशन 10,000 पे आज के दिन में 8 128 GB मिलना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। मतलब Lava actually one and only choice है जो कि ये चीज प्रोवाइड कर रहा है। तो इसीलिए इतने सारे रीजन के लिए स्मार्टफोन को मैंने पहले चॉइस पे रखा है। इसके बाद हमारे इस लिस्ट का दूसरा सबसे बढ़िया चॉइस है GALAXY F14 5G, जो कि अभी करंटली अमेज़न पे अवेलेबल है। सेल के टाइम ये फोन आपको मिल जाएगा 10,500 के आसपास। इसमें आपको मिलेगा 6.6 inch full HD plus 90 hertz PLS LCD display, जिसके साथ कितने हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं।
प्रोसेसर में आपको मिलेगा Exynos 1330 5G processor. कैमरे में आपको मिलेगा 52 और 2 का रियर कैमरा जिसके साथ है 13 मेगापिक्सल का सेल्फी। इस प्राइस पॉइंट में आपको मिलेगा इसका 4 GB RAM, 128 GB memory. RAM का क्वालिटी है LPDDR4X। Memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2 जिसके साथ dedicated SD card slot. Battery में आपको मिलेगा 6000 mAh battery, साथ में 25 वाट का चार्जर। तो अगर हम इसके भी कुछ बाकी फीचर के बारे में बात करें तो आपको से मिलेगा Android 13 out of the box, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm jack, single speaker और टोटल 13 5G band. अभी इस स्मार्टफोन को नंबर 2 में रखने का बहुत सारा रीजन है। इसका रीजन नंबर 1, मैंने इस लिस्ट पे जो जो भी फोन को रखा है उसके अंदर सैमसंग वन एंड ओनली ऐसा स्मार्टफोन है जो कि आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह पे मिलेगा। इसका ब्रांड वैल्यू इस प्राइस पॉइंट में जितने सारे फोन है सबसे ज्यादा है। उसके अलावा प्राइस पॉइंट का वन एंड ओनली ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें आपको 6000 mAh battery मिलेगा और प्राइस पॉइंट का वन एंड ओनली ऐसा डिवाइस है जिसमें आपको सबसे ज्यादा सॉफ्टवेयर अपडेट साइकिल भी देखने को मिलेगा। तो इसलिए स्मार्टफोन को मैंने दूसरे चॉइस पे रखा है। इसके बाद हमारे इस लिस्ट का तीसरे सबसे बढ़िया चॉइस है POCO M6 Pro 5G, जो कि अभी करंटली अमेजोन पे अवेलेबल है। Without card offer phone already available है 10,000 पे। ऑफर के टाइम में ये फोन आपको 9,000 पे भी मिल सकता है या फिर उससे भी नीचे। इसमें आपको मिलेगा 6.79 inch full HD plus 90 Hz IPS LCD display जिसके साथ 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। प्रोसेसर में आपको मिलेगा Snapdragon 4 Gen 2 5G processor. कैमरे में आपको मिलेगा 50 और 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा जिसके साथ है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी। इस प्राइस पॉइंट में आपको मिलेगा इसका 4 GB RAM, 128 GB memory. RAM का क्वालिटी है LPDDR4X। Memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2 जिसके साथ हाइब्रिड का स्लॉट का ऑप्शन। बैटरी में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, साथ में 18 वाट का चार्जर। तो अगर हम इसके भी कुछ बाकी फीचर के बारे में बात करें तो आपको इससे मिलेगा Android 13 out of the box, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm jack, single speaker और टोटल 7 5G band. और इस स्मार्टफोन को तीसरी पोजीशन में रखने का कुछ रीजन है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको सबसे बेस्ट डिजाइन चाहिए, मतलब ग्लास बैक वाला डिजाइन चाहिए और पूरे साल जिसका प्राइस एकदम कॉन्फर्म 10,000 पे मिलेगा विदाउट कोई कार्ड ऑफर, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों के पास कार्ड नहीं होता है, तो आप लोगों के लिए POCO M6 Pro 5G सबसे बढ़िया चॉइस है। और इसके अलावा अगर आपका लक सही रहा तो कभी कभार इस स्मार्टफोन का जो 6 128 GB वाला वेरिएंट वो भी आपको 10,000 पे मिल सकता है। तो इसलिए इस स्मार्टफोन को मैंने तीसरे पोजीशन में रखा है। अभी बाई चांस आपको पोको ब्रांड का स्मार्टफोन पसंद नहीं है तो आप लोगों के लिए चौथा सबसे बढ़िया चॉइस है REDMI 12 5G। ये जो स्मार्टफोन अमेजोन पे अवेलेबल है इसका भी स्टार्टिंग वेरिएंट का प्राइस है 10,000 रुपए। इसमें आपको मिलेगा 6.79 inch full HD plus 90 Hz IPS LCD display जिसके साथ 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। प्रोसेसर में आपको मिलेगा Snapdragon 4 Gen 2 5G processor. कैमरे में मिलेगा 50 और 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा जिसके साथ है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी। इस प्राइस पॉइंट में आपको मिलेगा इसका 4 GB RAM, 128 GB memory. RAM का क्वालिटी है LPDDR4X। Memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2 जिसके साथ हाइब्रिड का स्लॉट का ऑप्शन। बैटरी में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, साथ में 18 वाट का चार्जर।
तो अगर हम इससे भी कुछ बाकी फीचर के बारे में बात करें तो आपको इसे मिलेगा Android 13 out of the box, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm jack, single speaker और टोटल 7 5G band. और इसके बाद हमारे इस लिस्ट का आखिरी चॉइस है NARZO 60 5G, जो कि अभी करंटली अमेजोन पे विदाउट कार्ड ऑफर अवेलेबल है 10,000 पे। इसमें आपको मिलेगा 6.72 inch full HD plus 120 Hz IPS LCD display, जिसके साथ 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। प्रोसेसर में आपको मिलेगा Dimensity 6100 plus 5G processor. कैमरे में आपको मिलेगा 50 और 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा, जिसके साथ है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी। इस प्राइस पॉइंट में आपको मिलेगा इसका 4 GB RAM, 128 GB memory. RAM का क्वालिटी है LPDDR4X। Memory पे आपको मिलेगा UFS 2.2, जिसके साथ dedicated SD card slot. Battery में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, साथ में 33 वाट का चार्जर। तो अगर हम इससे भी कुछ बाकी फीचर के बारे में बात करें तो आपको इससे मिलेगा Android 13 out of the box, side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm jack, single speaker और टोटल 9 5G band. तो यही था। अगर आज के दिन का बजट है 10,000 रुपए तो टॉप 5 सबसे बढ़िया 5G smartphone का लिस्ट, वो भी आज के दिन में। तो अभी वीडियो का मैं आपको थोड़ा सा बोल देता कि कौन सा स्मार्टफोन कौन से लोगों के लिए सबसे बढ़िया होगा और अगर मैं अपने लिए चूज करना चाहूंगा तो मैं कौन सा लेना चाहूंगा। तो ये पांचों फोन के अंदर अगर आपको कोई ऐसा फोन चाहिए जो कि आपको ऑफलाइन से आसानी से मिल जाएगा तो आप लोगों के लिए GALAXY F14 5G सबसे बढ़िया चॉइस है, क्योंकि गैलेक्सी के हर एक फोन आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह पे मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको सभी फोन के अंदर कोई ऐसा डिवाइस चाहिए जो कि गेमिंग में सबसे बढ़िया होगा तो मेरे ख्याल से LAVA STORM 5G, POCO M6 PRO 5G और REDMI 12 5G सबसे बढ़िया होगा। अगर आपके सभी चॉइसेस के अंदर कोई ऐसा फोन चाहिए जिसका बैटरी लाइफ सबसे लॉन्गेस्ट होगा तो मेरे ख्याल से POCO M6 PRO 5G और GALAXY F14 5G सबसे बढ़िया चॉइस है। और अगर आपको सभी फोन के अंदर कोई ऐसा डिवाइस चाहिए जिसमें सॉफ्टवेयर अपडेट सबसे ठीक ठाक रहेगा तो मेरे ख्याल से GALAXY F14 सबसे बढ़िया होगा। और अगर आप फाइनली मुझसे पूछेंगे एज ए यूट्यूबर या फिर एज ए कंज्यूमर अगर मैं मेरे लिए चूज करूंगा तो मैं कौन सा लेना चाहूंगा, तो मैं ये सभी फोन के अंदर LAVA STORM 5G को लेना चाहूंगा, क्योंकि ये फोन मैंने खुद रिव्यू किया था। जैसे ही मैंने कहा एक 10,000 रुपए के फोन के अंदर जो जो भी पॉसिबल चीजें हो सकता है इस फोन में सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि 8 GB RAM, बढ़िया डिस्प्ले, 33 वाट का चार्जर, टोटली ग्लास बिल्ड, ये सब कुछ हमें देखने को मिलेगा। तो इसीलिए अगर आज के दिन में मेरा बजट होगा 10,000 तो मैं डेफिनेटली LAVA STORM 5G को लेना चाहूंगा। तो अभी आप मुझे कमेंट बताएं कि आपको इसके बाद ऐसे कौन कौन सा टॉप 5 स्मार्टफोन लिस्ट देखना है, और अगर आपको सभी फोन के अंदर कोई भी चीज लेना है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.